हेलो फ्रेंड्स अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना नहीं भूलें और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए प्रेस करें बैल आइकन नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप विंडोस 10 के अंदर सेवड वाइफाई नेट्रक्स हैं उनके पासवर्ट देख सकते हैं तो आईए सुरू करते हैं सबसे पहले स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करें और कमांड प्रॉम्ट एड्मिन पर क्लिक करें यूजर अकांट कंट्रोल की तरफ से प्रमोट किया जाएगा यस पर क्लिक करें अब आपके सामने कमांड प्रॉम्ट ओपन हो गया है इसके अंदर कमांड लिखिए netsh space wlan space show profiles और enter press कीजिए यहाँ पर आप देखेंगे user profiles जिसके अंदर उन सभी wifi networks के नेम है जिन से आपने recently connect किया है तो अब एक network चूज़ कीजिए जिसका आपको password देखना है और type कीजिए netsh space wlan space show space profiles यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ wifi network का नाम cdlu space key equal to clear और enter press करें यहाँ पर आप देख सकते हैं security settings के अंदर key content सबसे last के अंदर है cdlu it cell जो की इस wifi का password है इस तरह से आप किसी भी wifi network का जो आपने recently connect किया हो उसका password देख सकते हैं तरह सबस्क्राइब देख सकते हैं